ये तस्वीरें देखकर आप सोच रहे होंगे कि जरूर इन्होंने कोई अपराध किया होगा, लेकिन आपका ये सोचना गलत है। ये सब परेशान हैं और नौकरी के नाम पर ठगे गए हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि तस्वीर में दिख रहे चारों लोग एक साथ कैसे ठगे जा सकते हैं, इनके साथ क्या हुआ था, इन्हीं की जुबानी सुन लीजिए।
संतोष कुमार रेगर जो कि यहाँ मुकनगढ़ का रहने वाला है, उसने रामविलास पासवान का पीए बता के रुपए लिए थे एक शिक्षा संकुल में भर्ती करवाने के उपलक्ष्य में।
संतोष ने शिक्षा संकुल में जॉब लगाने के नाम पे है ना पर स्टूडेंट से साढ़े चार लाख के रुपए के करीब लिए।
उसने कहा कि नौकरी लगवा दूँगा उसके लिए साढ़े चार लाख रुपए लिए।
अब जरा कहानी आपको तफसील से समझाते हैं। इन युवाओं का कहना है कि मुकुंदगढ़ के रहने वाले संतोष कुमार मेघवाल ने खुद को कथित रूप से केंद्रीय मंत्री रामविलास पासवान का पर्सनल सेक्रेटरी बताते हुए एफसीआई और शिक्षा संकुल में नौकरी लगाने का झांसा दिया। उसने एक एक व्यक्ति से साढ़े चार चार लाख रुपए वसूल किए। पीड़ित युवकों ने आरोप लगाया है कि करीब डेढ़ साल पहले संतोष कुमार ने गुजरात के एक एलजेपी नेता मुकेश गुर्जर के अकाउंट में पंद्रह लाख रुपए भी डलवाए थे।
विजय कुमार को एफसीआई में चेयरमैन बनाने के लिए पंद्रह लाख साठ हज़ार रुपये लिए उसने और वो अकाउंट में ट्रांसफ़र हुए थे साढ़े पंद्रह लाख उसके मुकेश गुर्जर के अकाउंट में। उसके बाद उसने ना तो पैसे दिए और पहले उसने कहा कि अगर जॉब नहीं लगी तो पैसे रिटर्न कर दूँगा, तो ना पैसे दिए उसने, वापस कुछ भी नहीं किया।
पुलिस का कहना है कि अनीता, सतवीर और अन्य कई युवाओं से ठगी की बात सामने आई है। मामले की जांच कोतवाली थाने की एएसआई बाबूलाल मीणा कर रहे हैं। फिलहाल पुलिस आरोपी की तलाश में जुटी हुई है।
राहुल सनोब रणधीर सिंह जाति जाट निवासी बेड़ाई की ढाणी ने मुकदमा दर्ज करवाया कि मेरा और मेरे परिवार वालों से संतोष कुमार निवासी मुकनगढ़ व मुकेश कुमार गुर्जर निवासी अहमदाबाद ने नौकरी के नाम पर पचपन लाख रुपए ठग लिए। वहाँ को दिल्ली में कोई मंत्री है उसके कार्यालय में काम करता बताया।
अब युवाओं की कहानी में कितनी सच्चाई है ये तो आरोपियों की गिरफ्तारी के बाद ही साबित होगा, लेकिन जिस तरह से एक मंत्री के नाम पर यह काम किया गया वो काफी हैरान करने वाला है। ब्यूरो रिपोर्ट, Rajasthan Tak.